Hello everybody, welcome to Mystic World 11:11। ये आप लोगों की quick energy update है और मैं बिल्कुल भूल गई थी कि अभी quick energy update होने लगी है। सो, uh, ये सारे स्टार साइंस की रीडिंग है, ये शॉर्ट रीडिंग है, timeless है। सो क्विकली हम इस रीडिंग में देखते हैं कि आपके पर्सन की आज की फीलिंग्स और थॉट्स क्या हैं। सो, याद रखिएगा, general reading है, कलेक्टिव है, हर किसी के साथ ज़रूरी नहीं है कि हर मैसेज रेजोनेट करे। सो, जो चीज़ आपके साथ रेजोनेट नहीं करती है उसके बारे में सोच सोच कर आपने परेशान नहीं होना है और उस पार्ट को स्किप कर देना है। Let's see आपके पर्सन की करंट फीलिंग्स और थॉट्स। सो हमारे पास है eight of cups, which means कि ये इंसान इमोशनली डिस्टेंट हैं। Let's see what more, let's see उनकी फीलिंग्स। ओके, ये इंसान जानबूझकर आपको मे बी गोस्ट कर रहे हैं, कुछ छुपा रहे हैं आपसे, क्योंकि वो आपसे बात अगर करेंगे तो वो चीज़ छुप नहीं पाएगी, इसलिए वो फिर आपसे बात ही नहीं कर रहे हैं, या फिर लेस इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं, आपसे कम कम बात कर रहे हैं, आपसे डिस्टेंस मेंटेन कर रहे हैं। आपको लग रहा है कि कोई गड़बड़ है, कोई चीज़ है, ये बात जो नहीं कर रहे हैं, कुछ ना कुछ चल रहा है। सो ये चीज़ आपको बहुत ज़्यादा क्यूरियस कर रही है। ओ गॉड, फोर ऑफ सोर्ड्स। ओके, बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं ये इंसान, क्या सोच रहे हैं? The hanged man, कोई कुछ ना कुछ इनके जहन में चल रहा है, कोई डिसीजन, कोई बात, अम, ये इंसान सोच रहे हैं और उनको समझ नहीं आ रहा कि वो इस बारे में क्या करें। मे बी कोई डिसीजन है या कोई रियलाइजेशन है। We have the devil bottom of the deck पर। सो, ये कोई कोडिपेंडेंसी इशू हो सकता है, ये कोई टॉक्सिसिटी हो सकती है, कोई टेंशन, कोई प्रॉब्लम, कोई चीज़ जिससे वो दूर जाना चाहते हैं। मे बी वो अपने लाइफ की रूटीन चेंज करना चाह रहे हैं या फिर वो कोई बेहतरी लाना चाह रहे हैं ज़िंदगी में। Because ये जो फोर ऑफ सोर्ड्स है ये मेरे नज़दीक बहुत वाइज कार्ड है, यानी ये डीप थिंकिंग का कार्ड है। ये वाइजली सोचना, विद इन जाना, रिफ्लेक्ट करना चीज़ों के ऊपर। तो आपके पर्सन रिफ्लेक्ट करने का टाइम ले रहे हैं। कुछ लोगों के लिए ये भी हो सकता है कि आपके पर्सन पिछले कुछ अरसे से बीमार हैं और वो रिकवर कर रहे हैं, मे बी मेडिकेशन चल रही है उनकी, वो रिकवर कर रहे हैं और इस वजह से शायद वो बहुत ज़्यादा आपसे बात नहीं कर पा रहे हैं, तो आप सैड होते होंगे कि वो आपको टाइम नहीं दे पा रहे हैं, आपको उनकी बहुत याद आती होगी। सो, कुछ लोगों के लिए रियलाइजेशन है कि मुझे अपने इन वेज़ को चेंज करना होगा। कुछ लोग ये रियलाइज़ कर रहे हैं कि मैंने, मेरे अंदर ये खामियां हैं, मेरे अंदर ये बुराइयां हैं, मुझे इनको बदलना चाहिए, अदरवाइज़ ये रिलेशनशिप वर्क नहीं करेगा। आपके पर्सन ये सोच रहे हैं कि मुझे अब इसमें से निकलना है। कुछ चीज़ें, अब एक बड़ा और स्पेसिफिक मैसेज आ गया है कि आपके पर्सन ने आपकी बैक पर कुछ किया है, यानी मैं अब एक्सप्लेन नहीं कर पाऊँगी, I don't know, सबके लिए डिफरेंट हो सकता है क्योंकि कलेक्टिव देख रहे हैं। कुछ उन्होंने किया है काम जो आपसे छुपाया है और उन्हें गिल्ट महसूस हो रहा है कि मैंने ये काम किया और इस इंसान से मैंने झूठ बोला हुआ है, मुझे इस चीज़ को क्विट करना है या ख़त्म करना है, मुझे रिमूव करना है इस चीज़ को। I don't know मैं वर्ड्स में कैसे इसको एक्सप्लेन नहीं कर पाऊँगी मे बी। कुछ चीज़ें हम ज़ाहिर है कि ओपनली यहाँ पर अब बोल भी नहीं सकते हैं, community guidelines you know. So मैं बहुत ज़्यादा सोच सोच कर राइट वर्ड्स चूज़ करके यहाँ पर बोल रही हूँ। ओ ये देखें यहाँ पर हमारे पास एक ये, I don't know इसको क्या कहते हैं। ओके, इसको हम छेड़ेंगे नहीं, ये चल रहा है ना, इसको हम मार भी नहीं सकते। सो एनीवेज ये बीच में पता नहीं कहाँ से इसने अपनी अपीयरेंस दे दी है। uh, आपके पर्सन uh, सोच रहे हैं बहुत डीपली, कोई चीज़ है जो ठीक नहीं है अपनी ज़िंदगी से निकालने के बारे में सोच रहे हैं वो, और कोई चीज़ उन्होंने आपकी बैक पर की है और उन्हें गिल्ट है कि मैंने इस इंसान को ये चीज़ पसंद नहीं, मैंने छुप कर ये चीज़ कर ली, अगर उसे पता चलेगा तो वो कितना हर्ट होगा या कितना हर्ट होगी, तो मैं, मुझे बहुत गिल्ट है, I can't face him और हर, तो मुझे अब अपने आप को बदलना है। सो I feel कि आपके पर्सन का जो ज़मीर है ना, वो उन्हें झिंझोड़ रहा है। आपके पर्सन के अंदर से जो आवाज़ आ रही है, उनके अंदर एक गिल्ट पैदा हुआ हुआ है, तो वो उसको रिमूव करना चाह रहे हैं, क्लियर करना चाह रहे हैं, तकलीफ़ हो रही है उन्हें, इसलिए आपसे ज़्यादा शायद बात नहीं कर रहे हैं, because वो आपसे नज़रें नहीं मिला पा रहे हैं, क्योंकि उनका ज़मीर उन्हें कह रहा है ना बार बार कि तुमने इस इंसान को धोखा दिया है, उस इंसान ने तुम्हें मना किया हुआ था कि ये चीज़ नहीं करनी और तुमने की, तो अब तुम्हें शर्म आनी चाहिए। उनका ज़मीर उनसे इस तरह अंदर कह रहा है। बड़ी स्पेसिफिक रीडिंग है, मुझे तो समझ नहीं आ रहा, अजीब मैसेजेस आ रहे हैं। सो, ये इंसान रियलाइज़ कर रहे हैं। सो बेसिकली ये एक अच्छे इंसान हैं, that's why उनको ये चीज़ गिल्ट में भी लेकर गई है। So it's a good sign कि उन्हें अपनी गलती का एहसास हो रहा है, वो गिल्ट में हैं और वो अपनी गलती को सुधारना चाहते हैं। सो, ये आपकी quick energy update थी। कुछ भी आपके लिए हेल्पफुल रहा, पसंद आया, मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। I'll see you in my next video. Till then, love you lots. Bye bye.